हेलो गाईजी वल्कम बैटू दा चनल आज हम आपके लिए एक भूति अच्छा स्टोक लेके आई हैं ये जो स्टोक है ये जो लोजिस्टिक की जो सर्विश होती है उसको प्रवाइड करती है ये गरेलू लोजिस्टिक हो गया और जो एंतराश्टि लोजिस्टिक होता है य और एक प्रोफिटेबल कंपनी है ये तो ऐसे ही जो स्टोक होती है आगे चलके मल्टी बैगर बनते हैं इसने पहले भी एक भूति अच्छे रिटर निकालके अपनी इन्वेस्टर को दिये हैं और आगे चलके भी एक भूति अच्छे रिटर निकालके ये स्टोक देगा अ अभी इस स्टोक में बहुती ज़्यादा क्रेक्शन हो चुका है और अगर एक fundamental strong company का स्टोक अगर आपको एक बहुती अच्छा मौका भी हो सकता है तो यह जो स्टोक है यह भी उनी स्टोक में से एक स्टोक है अगर आप इसको बाई करके अगर थोड़े बोट टाइम के लिए इसको आप होल्ड कर लेंगे तो आपको इसमें एक भूती अच्छे प्रोफिट दिखाई दे सकते हैं तो यह जो company है इसको 2011 में बना गया था तो और यह जो company है यह domestic और जो international territory है उसके लिए shipment की service प्रवाइड करती है तो यह जो service ओपर करती है वो mall aggression होगा समूंदरी होगा और वाई उमारक के दवारा होगा प्रोजेक्ट होगा ब्रेक बल्क होगा कस्टम कलियरेंस होगा ट्रांस्पोर्टेशन होगा वेर आउसिंग के सुईदा होगा एन्वी ओ सीसी होगा तो इन सभी की जो service होती है यह ओफर करती है तो इसका जो मुख़ बिजनस है वो transportation का ही तो बिल्कुल एक स्मॉल मारकेट का एपी कमपनी है इसकी जो मारकेट का एप हो 33.90 क्रोड की है इसका जो 92 काई है उस्तावन रुपया 90 पैसे है और जो लो है वो 39 रुपया है और इसके अपर जो डैट ओपी कुटी हो एक पैंट 39 परसंट का है जो परमोटरों की कोई भी होलिंग प्लेज नहीं है इसके अपर जो करन्ट लाइबल्टीज है वो 28.90 क्रोड की है जबकि इसकी जो टोटल एसेट है वो 63.80 क्रोड की है और ये जो स्टोक है इसमें वो लूं कापी अच्छी रहती है आप आसानी से इसको कभी विखरी सकते है और इसको बेश सकते है इसका जो ल्टेम आई है वो 94 रुपिया है और जो लो है वो 39 रुपिया है और ये देखिए इसकी जो शेल्ज जवो काफी अच्छी होने लग रही है सेटेमबर 23 के क्वार्टर में इसने 61 क्रोड की सेल्ज की है और मार्च 24 के क्वार्टर में इसने 22 क्रोड की सेल्ज की है इसका जो net profit है यहाँ पे negative है नहीं तो एक क्रोड का एक क्रोड का तीन क्रोड का ऐसे हो जाता है तो overall यह एक profitable company है और यह देखिए इसका जो सलाना net profit है वो 4 क्रोड का 6 क्रोड का 2 क्रोड का ऐसे हो जाता है इसके अपर जो करजा है वो 39 क्रोड का है इसकी जो रिज़रो capital है वो 12 क्रोड की है और इसकी जो total asset है वो भी 64 क्रोड की है और सबसे important इसमें जो promoter की holding है वो 33.53% की काफी लंबे समय से बने हुई है और जो total number of shareholder है उनकी जो संक्या है वो 391 है तो अभी ये जो stock है अपने 22 के लोगे आज़ पासी 32 रुपे की उपर टियर करने लग रहा है तो एक भूती अच्छी opportunity है इस stock में buy करने की एक भूती अच्छा stock है और एक fundamental copy एक strong company है और दोस्तों किसी भी stock में अगर आप पैसा लगाते हैं तो अपना खुद का research भी जरू करने लग रही है तो अगर आप इस stock में buy करना चाते तो आप इसकी 100 quantity हो गया तो 100 quantity हो गया ऐसे करके इसको आप इसमें buy कर सकते हैं एक भूती अच्छा stock है और एक fundamental copy एक अच्छी company है तो दोस्तों ऐसे stock के बारे में और अधिक जानने के लिए प्लीज मारे चैनल को लाइक अच्छाने सब्सक्राइब करें थैंक्स पर वाचिंग